प्रियंका ने कार्यकर्ताओं में भरा जोश, बोली, अभी जिसे डर लगता है वो पीछे हट जाएँ, फिर हटने नहीं दूँगी। कांग्रेस नेता प्रियंका गांधी वाड्रा चुनाव की कमान संभालने के लिए रायबरेली पहुँच गई हैं। उन्होंने भू एमयू गेस्ट हाउस में कार्यकर्ता सम्मेलन को संबोधित करते हुए कहा कि देश की हालत बहुत खराब है। मैं यहाँ आ गई हूँ, चुनाव में तीन सौ उनतीस घंटे बाकी हैं, लगातार काम करना है, हर हाल में जीत दर्ज करनी है। मैं आपके साथ कंधे से कंधा मिलाकर लड़ूँगी। अभी जिसे डर लगता है वो पीछे हट जाए, फिर नहीं हटने दूँगी। उन्होंने कहा कि रायबरेली वो किला है जिसे भाजपा ढहा नहीं पाई है। यहाँ पर हमारी जीत का संदेश दूर तक जाएगा, तैयार हो जाइए, चुनाव तक लगातार काम करना है। उन्होंने कहा कि भाजपा लोगों के जज्बात उभार कर वोट की राजनीति कर रही है, युवा रोजगार की नौकरी की मांग करते हैं। भाजपा पाकिस्तान की बात कर रही है, जनता महँगाई से परेशान है, लेकिन उस पर कुछ नहीं करते हैं। कहा कि भाजपा ने इलेक्टोरल बॉन्ड लाकर भ्रष्टाचार को बढ़ावा दिया है। जब सुप्रीम कोर्ट के आदेश पर लिस्ट सामने आई तो पता चल गया भाजपा इलेक्टोरल बॉन्ड के जरिए धन देने वालों के नाम गुप्त रखती है। मोदी यदि विश्व के बड़े नेता हैं तो देश में रोजगार दिलाए। अपने भाषण में प्रियंका गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा पर एक के बाद एक तीखे प्रहार किए और कहा कि मोदी यदि विश्व के सबसे बड़े नेता हैं तो देश में रोजगार क्यों नहीं लाते। सत्ता पाने के लिए अरबपतियों से सांठगांठ करते हैं और कांग्रेस को सबसे भ्रष्ट पार्टी बताते हैं। परिवारवाद की बात करते हैं, लेकिन उनकी ही पार्टी में भाई बहन, चाचा चाचियां इकट्ठे हो रहे हैं। क्या ये परिवारवाद नहीं है? प्रियंका ने कहा कि चुनाव के समय दो दो सीएम को जेल में डाल देते हैं, ये सब क्यों कर रहे हैं? सिर्फ सत्ता में आने के लिए। इन सभी की बड़े अरबपतियों से साठगांठ है। पचास हजार रुपए की खातिर किसान आत्महत्या कर रहा है क्योंकि वह अपना कर्ज चुका नहीं पा रहा, अपनी बेटियों की शादी नहीं कर पा रहा है, उनका पैसा माफ नहीं कर रहे हैं, लेकिन अरबपतियों का पैसा माफ कर रहे हैं। ये सच्चाई आपको नहीं दिखाएँगे। प्रियंका ने भाजपा पर कटाक्ष करते हुए कहा कि आपको दिख रहा है कि देश आगे बढ़ रहा है, जी ट्वेंटी हो रहा है, विदेशी देश की बड़ाई कर रहे हैं। आपको बताया जाता है कि मोदी विश्व के बड़े नेता बन गए हैं, वे पूरी दुनिया में युद्ध रोक सकते हैं। यदि वे इतने बड़े नेता हैं और दस साल उनकी सरकार देश में है तो रोजगार दिलाएं। आज देश की जनता का अनादर हो रहा है। नेता समझ रहे हैं कि आज जनता को जवाब देने की कोई जरूरत नहीं है। हम सबको भाजपा का डटकर मुकाबला करना है। जनता के बीच जाएं, भाजपा की कुरीतियों को बताएं। इस चुनाव में भाजपा को उखाड़ फेंकना है। सबसे बड़ा भ्रष्टाचार तो भाजपा ने किया है। प्रियंका ने कहा कि भाजपा भ्रष्टाचार की बात करती है, सबसे बड़ा भ्रष्टाचार तो इन्होंने ही किया है। गुजरात में पुल बनाने वाली कंपनी से चंदा ले लिया, पुल ढह गया और सैकड़ों लोगों ने अपनी जान गंवा दी। जिसको धमकाया, जिनके घरों पर छापा डलवाया, उनसे चंदा लिया। इसका नतीजा ये हुआ कि भाजपा दुनिया की सबसे अमीर पार्टी बन गई। वे आपकी भावनाओं को कैसे समझ पाएँगे? आप कांग्रेस के कार्यकर्ता हो, आपको कोई पैसा नहीं मिलता है, आप जन भावना से सेवा करते हो। दुनिया में उन्होंने अपनी पार्टी को सबसे अमीर बना दिया और वे कहते हैं कि कांग्रेस सबसे भ्रष्ट पार्टी है।
बघेल जी ने कहा था कि दीदी यहाँ के लोग डरे हुए हैं। प्रियंका गांधी ने बैठक के दौरान कहा कि 2022 के विधानसभा चुनाव में वे रायबरेली का काम देख रही थी। पार्टी की तरफ़ से एक कार्यक्रम हुआ था, जिसमें छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल जी आए थे। कार्यक्रम के बाद बघेल जी से पूछा तो उन्होंने कहा कि दीदी यहाँ के लोग डरे हुए हैं, उन पर सरकार का दबाव रहता होगा, क्योंकि उन्होंने कोई सवाल ही मुझसे नहीं किया। वहीं छत्तीसगढ़ में ऐसा नहीं रहता है, क्योंकि वहाँ पर हमारा काम ध्यान पर रहता है। हमें मालूम है कि हमें काम के आधार पर वोट लेना है। उत्तर प्रदेश की स्थिति अलग है। यहाँ का नेता जानता है कि वोट के समय धर्म की बात करेगा तो उसे वोट मिल जाएगा।